हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे अलीगढ़ में स्थित अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के बारे में। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना सर सैयद अहमद खान के द्वारा 1875 के मुहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज के तौर पर हुई। बाद में आगे चलकर 1920 में यही कॉलेज अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय बना। ये विश्वविद्यालय 1155 एकड़ में फैला हुआ है। इस विश्वविद्यालय में 117 डिपार्टमेंट और 13 फैकल्टीज हैं। इस विश्वविद्यालय में सात लाइब्रेरीज हैं, जिनमें मौलाना आज़ाद लाइब्रेरी सबसे बड़ी लाइब्रेरी है और ये एशिया के विश्वविद्यालयों में सबसे बड़ी लाइब्रेरी भी है। ऐसी ही और वीडियोस के लिए हमारी वीडियोस को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब।